नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप मात्र एक चॉकलेट की मदद से किसी भी व्यक्ति को वश में कर सकते हैं। सुनने में बड़ा अटपटा लगता है, परंतु यह सच है कि आप सिर्फ एक चॉकलेट से किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। या कोई आपसे रूठ गया है या आपके माता-पिता आपसे नाराज़ हैं, तो आप मात्र एक चॉकलेट के माध्यम से आप उस व्यक्ति को मना सकते हैं और उसे अपना बना सकते हैं। जी हाँ, सिर्फ चॉकलेट से ही। फिर आपके पास वो आ जाएगा और चाहेगा कि वो अपना सारा जीवन सिर्फ और सिर्फ आपके साथ ही रहे। आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे आप किसी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं, किसी व्यक्ति को अपना बना सकते हैं। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि आप किस तरह इस उपाय को कर सकते हैं। तो आपको एक चॉकलेट लेनी है इस तरह से, कोई भी ले सकते हैं, इसका मतलब नहीं है एक चॉकलेट कौन से ब्रांड की है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। उसके बाद आपने पेन या पेंसिल से नहीं लिखना है, इस पर आपने एक चॉकलेट के ऊपर अपनी उंगलियों से एक मंत्र लिखना है और वो मंत्र है काल त्रि त्रि कुरु स्वाहा। जी हाँ, मैं एक बार और बताती हूँ आपको, काल त्रि त्रि कुरु स्वाहा। उसके बाद आपने इस चॉकलेट को तीन दिन तक अपने घर में ऐसी जगह पर रखना है जहां उसे कोई देख न सके, और फिर तीन दिन बाद जाकर आपने उस इंसान या उस व्यक्ति को वो चॉकलेट खिला देनी है जिसे आप वश में करना चाहते हैं, जिससे अपनी सारी बातें मनवाना चाहते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही आप ये विधि करेंगे वो इंसान आपके वश में हो जाएगा और आपकी सारी बातें मानने लग जाएगा। और दोस्तों, एक बात ज़रूर याद रखना, अगर आप ये चॉकलेट उसे नहीं खिला सकते या फिर किसी कारणवश ये कार्य नहीं कर सकते, तो आप ये काम हमसे भी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके करवा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि ऐसा हो कि आप जो चाहें वो आसानी से मिल जाए, तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके हमारी गुरु माता जी से अपने नाम के अनुसार, अपनी राशि के अनुसार अपना मंत्र ले सकते हैं। तो दोस्तों, देर ना करें, जल्दी से जल्दी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें और व्हाट्सएप करें। जय माता दी।